पब्लिक टीवी आपकी आवाद मुरदबाद में 30 लाख रुपे के हाउस टैक्स के बकाए में नगर निगम ने मुसाफिर खाना सील कर दिया रेलवे स्टेशन के ठीक सामने इससित मुसाफिर खाना अतिक्रमन को लेकर काफी चर्चाओं में रहा है राष्टर बर्जरंग दल्ग के पुदर्शन के बाद मुसाफिर खाने के अतिक्रमन को नगर निगम ने धोस्त कर दिया था आजा मामला नगर निगम के हाउस टैक्स बकाय का है मुसाफिर खाने पर नगर निगम का हाउस टैक्स का करीब 30 लाख रुपक आया है बार बार तकादा करने के बाद भी रकम का भुपतान नहीं करने पर नगर निगम के टीम ने गुरुवार को मुसाफिर खाने को सील कर दिया हाला कि मुसाफिर खाने के गेट पर इसी दुकानों को फिल हाल सील नहीं किया गया है बकाया जमा करने के लिए गूदिन की बहु लगती गई है इस्टेशन रोड इस्थिक मुस्लिम मुसाफिर खाने पे तीस लाख निन्यान बेहजार रुपया बकाया है प्रमुख सचीव नगर विकास द्वारा निरंतर बड़े वकायदारों वसूली के लिए प्रतेक मां समिक्षा बैठक की जा रही प्रमुख सचीव नगरायक मौदय के निर्देशों के अनुपालन में निर्देशों के अनुपालन में उप्त बकाया धनराश की वसूली है तो मुसाफिर खाने को सील किया गया बिगत वर्ष भी मैं अपन नगरायक श्री अनिल कुमार सिंग हमारे कर निर्दारन अधिकारी कर अधिक्षक समस्त वसूली टीम बकाया की वसूली के लिए ब्यक्तिकत संपर्क किया गया बिल मांग नोटिस दिया गया उसके बावजुद को सीलिंग से पूर इनको एनाउंस्मेंट कर वार्निंग दे दी गई कल दुकाने सील की जाएंगी इन पर तीस लाख निंद्यान बेहाजार है पब्लिक टीवी आपकी आवाद